हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो आज का हमारा टॉपिक है BANGLE SELLERS। इस पोएम को लिखा है Sarojini Naidu जी ने। ये एक बहुत ही बेहतरीन कविता है। इस पूरी कविता को पढ़ने के बाद आप समझ पाओगे कि Sarojini Naidu जी ने एक छोटे से पोएम के थ्रू विमेन लाइफ के अलग-अलग स्टेजेस को कितनी संजीदगी से डिस्क्राइब किया है। इसके अलावे ये पोएम ये भी दिखाती है कि एक लेडी के लाइफ में बैंगल की क्या इंपॉर्टेंस होती है। इस पूरे पोएम को नरेट किया है एक बैंगल सेलर ने। तो चलिए शुरू करते हैं इसे। Bangle sellers are we who bear our shining loads to the temple fair. यहाँ BANGLE SELLERS बता रहे हैं कि BANGLE SELLERS वे होते हैं जो मंदिर के मेलों में अपनी चमचमाती चूड़ियों से भरी टोकरी लेकर जाते हैं। अक्सर आप सबों ने देखा होगा कि मेलों में, वो भी खासकर गांव के मेलों में, बड़ी संख्या में लोग एक जगह पे इकट्ठा होते हैं, जहां छोटे-छोटे बच्चों से लेकर बड़े बुजुर्ग तक आते हैं। इन मेलों में लेडीज़ की भारी संख्या भी इकट्ठा होती है। तो किसी बैंगल सेलर के लिए एक मेला बहुत ही अच्छा जगह बन जाता है अपनी चूड़ियों को बेचने के लिए। Who will buy these delicate, bright, rainbow tinted circles of light? उन मेलों में जाने के बाद ये BANGLE SELLERS कोई अच्छी सी जगह ढूंढकर वहां अपनी चूड़ियां सजाकर बैठ जाते हैं। फिर आवाज़ लगाकर मेले में आई औरतों और बच्चियों को अपनी तरफ आकर्षित करते हैं। कौन खरीदेगा ये नाजुक और चमकदार सतरंगी चूड़ियाँ? चूड़ियाँ ले लो, चूड़ियाँ। BANGLE SELLERS कुछ ऐसे ही लाइंस बोलकर अपनी चूड़ियों की बिक्री स्टार्ट कर देते हैं। यहाँ टिंटेड का मतलब है स्लाइटली कलर्ड और सर्कल ऑफ लाइट का मतलब है चूड़ियाँ। एक बैंगल सेलर के पास हर रंग की चूड़ियाँ होती है, इसलिए यहाँ पर रेनबो वर्ड का यूज़ किया गया है। Lustrous tokens of radiant lives for happy daughters and happy wives. यहाँ लस्ट्रस का मतलब है चमकदार, टोकन का मतलब है कोई सिंबल या जिसे हम हिंदी में प्रतीक कहते हैं, और रेडिएंट का मतलब है हैप्पी लुकिंग। यहाँ पे वाइफ्स, वाइफ का प्लूरल फॉर्म है, तो पोएट इन लस्ट्रस चूड़ियों को हैप्पी लाइफ का सिंबल बता रही हैं। हमारे इंडियन सोसाइटी में खासकर पुराने समय में चूड़ियों का बहुत ज़्यादा क्रेज हुआ करता था। आज भी है, लेकिन पहले के जैसा नहीं। पहले हर एक मैरिड विमेन रंग बिरंगी चूड़ियाँ पहनती थी जो उनके हैप्पीली मैरिड लाइफ को दर्शाती थी। इसके साथ ही छोटी-छोटी बच्चियां भी बड़े चाव से चूड़ियाँ पहनती थी। अच्छा, यहाँ पे पोइट ने सिर्फ डॉटर और वाइफ वर्ड को ही क्यों यूज़ किया है? वो यहाँ पे विमेन वर्ड का भी यूज़ कर सकती थी। देखिए, रीज़न ये है कि इंडियन कल्चर में जो वीडो होती है यानी विधवा, वो किसी भी तरह का कोई श्रृंगार नहीं करती, यहाँ तक कि चूड़ियाँ भी नहीं पहनती हैं। हालांकि वक्त के साथ लोगों की सोच बदल रही है और वो इन सारे रिचुअल्स को फॉलो नहीं करते, लेकिन ये पोएम जिस टाइम पर सेट की गई थी उस समय लोग बहुत ही ज़्यादा रूढ़िवादी विचारों वाले हुआ करते थे। इसीलिए यहाँ पर पोएट ने डॉटर और वाइफ वर्ड को लिया है, क्योंकि एक वाइफ अपने हस्बैंड के लिए चूड़ियाँ पहनती है, श्रृंगार करती हैं, और एक फादर अपनी डॉटर के लिए अपनी पसंद की चूड़ियाँ लाकर उसे पहनाते हैं ताकि उनकी बेटी भी खुश रहे। नेक्स्ट स्टेंजा में पोएट चूड़ियों को अनमैरिड यंग गर्ल के लाइफ से कंपेयर कर रही हैं। Some are fit for maidens wrist, silver and blue as the mountain mist. यहाँ मेडन का मतलब है अनमैरिड यंग गर्ल्स यानी कुंवारी लड़कियाँ। अब BANGLE SELLERS कह रहे हैं कि उनके पास ऐसी चूड़ियाँ भी हैं जो कुंवारी लड़कियों की कलाइयों के लिए बिल्कुल सुटेबल है। कुछ चूड़ियाँ पहाड़ों पर गिरने वाले ओस की बूंदों की तरह है जिसका रंग सिल्वर और नीला है। Some are flushed like the birds that dream on the tranquil brow of a woodland stream. Bangle seller के पास कुछ फ्रेश कलर की चूड़ियाँ भी हैं। यहाँ वुडलैंड का मतलब है जंगल और स्ट्रीम का मतलब है कोई भी बहती हुई धारा, लाइक रिवर। आप यहाँ पे वाटरफॉल भी ले सकते हो। तो BANGLE SELLER कह रहे हैं कि जिस तरह से जंगल में नदी के शांत किनारे पर कोई नई फूल की कली आती है तो उस कली का रंग बहुत ही खूबसूरत और अनोखा होता है। BANGLE SELLER के पास उस फ्रेश रंग की चूड़ियाँ भी हैं। बेसिकली इन लाइंस का मतलब ये है कि जैसे एक कली को फूल में खिलने की बेताब इच्छा होती है, वैसे ही एक यंग गर्ल के मन में अपने आने वाली लाइफ के लिए हजारों सपने होते हैं और वो फ्रेश रंग की चूड़ियाँ उनके सपनों को हर पल जीवंत करती हैं। यहाँ ट्रंक्विल का मतलब है पीसफुल और फ्लश्ड का मतलब है फ्रेश। अब आगे की लाइंस देखते हैं। Some are aglow with the bloom that cleaves to the limpid glory of new born leaves. Bangle sellers के पास हल्के हरे रंग की चूड़ियाँ भी हैं जो उन यंग गर्ल्स की कलाई पर बहुत जचेंगी। इन चूड़ियों में बिल्कुल उतनी ही चमक थी जितनी कि नए-नए पत्तों पर होती है। Some are like fields of sunlit corn, meet for a bride on her bridal morn. यहाँ मॉर्न का मतलब है मॉर्निंग और मीट का मतलब है सुटेबल। BANGLE SELLERS के पास कुछ चूड़ियाँ येलोविश कलर की भी हैं। यहाँ येलो कलर को कंपेयर किया गया है कॉर्न के फील्ड से। जब सनलाइट मकई के फसल पर पड़ती है तो जैसे उसकी चमक होती है, BANGLE SELLER के पास कुछ चूड़ियाँ उस कलर की भी हैं। ये येलो कलर की चूड़ियाँ न्यू ब्राइड के लिए बिल्कुल सुटेबल हैं। येलो कलर सिंबलाइज करता है सन को, तो सन में जितनी एनर्जी होती है, जितना होप और चार्म होता है, एक नई ब्राइड के अंदर उसकी पहली सुबह को उतनी ही एनर्जी रहती है और ढेर सारे सपने होते हैं।
Some like the flame of her marriage fire or rich with the hue of her heart's desire. यहाँ ह्यू का मतलब है क्लियर। तो बैंगल सेलर के पास कुछ चूड़ियाँ ऑरेंज कलर की भी हैं। शादी के फेरों की अग्नि जिस तरह से हल्के ऑरेंज रेड कलर के होते हैं, वैसे ही कुछ चूड़ियाँ बैंगल सेलर के पास न्यू ब्राइड के लिए है। एक नई नई ब्राइड के मन में अपनी नई लाइफ को लेकर बहुत सारे सपने होते हैं। सेलर के पास ऐसे रंग की चूड़ियाँ भी थी जो उनके दिल की इच्छा को दर्शाती थी। Tinkling luminous tender and clear like her bridal laughter and bridal tear. यहाँ टिंकलिंग का मतलब है खनक, ल्यूमिनस का मतलब है चमकदार, टेंडर का मतलब कोमल और क्लियर का मतलब है साफ। बैंगल सेलर की इन चूड़ियों में खनक थी, चमक थी, ये बहुत ही कोमल और क्लियर थे। इन चूड़ियों की खूबियाँ ठीक वैसी ही थी जैसे कि एक नई ब्राइड की होती है। इन चूड़ियों को पोइट ब्राइड की हंसी और उसके आंसुओं से कंपेयर कर रही हैं। आपने देखा होगा कि एक ब्राइड अपनी शादी पर बहुत खुश होती है क्योंकि वो एक नई लाइफ की शुरुआत करने जा रही होती है, लेकिन इसके साथ वो दुखी भी होती है क्योंकि जिस घर में वो खेल कूद कर बड़ी हुई उसे उसी घर को छोड़कर अपने माता-पिता को छोड़कर दूर जाना पड़ता है। पोइट ने इसी चीज़ को कंपेयर किया है कि जब चूड़ियाँ खनकती है और चमकती है तो बिल्कुल ब्राइडल लाफ्टर की तरह लगती है, लेकिन जब वही नाजुक होने के कारण टूट जाती है तो ब्राइडल टीयर की तरह लगती है। आगे है some are purple and gold flecked grey for she who has journeyed through life midway. Bangle seller के पास कुछ पर्पल और ग्रे कलर की चूड़ियां भी हैं जिसके ऊपर गोल्डन वर्क किया हुआ है और ये चूड़ियां उन लेडीज के लिए हैं जो अपना आधा जीवन जी चुकी हैं, ना ही न्यूली मैरिड हैं और ना ही बहुत ज़्यादा एजेड। यहाँ फ्लेक्ड का मतलब है स्मॉल पैचेस ऑफ कलर, तो ग्रे कलर की चूड़ियों के ऊपर गोल्ड कलर के छोटे-छोटे पैचेस हैं। Whose hands have cherished, whose love has blessed and cradled fair sons on her faithful breast. ये पर्पल और ग्रे कलर की चूड़ियाँ वैसी औरतों के लिए हैं जिनके हाथों ने अपने बच्चों को पाल पोस कर बड़ा किया है, जिसने अपने प्यार से अपने परिवार को सींचा है और जिसने अपने बच्चों को अपने सीने से लगाकर झुलाया है। अगर आपके घर पर भी कोई छोटा सा बच्चा होगा, लाइक एक साल से कम उम्र का बच्चा, तो आपने देखा होगा कि आपके घर की औरतें उसके सर को कंधे पर रखकर और सीने से लगाकर धीरे-धीरे झुलाते हुए सुला देती हैं। तो पोएट यहाँ पर इसी प्रोसेस को बता रही हैं।
Who serves her household in fruitful pride and worships the gods at her husband's side. ये पर्पल कलर की चूड़ियाँ उन औरतों के लिए है जिन्होंने अपने घर परिवार को बहुत ही प्राइड यानी गौरव के साथ संभाला है, जिनको अपने परिवार की सेवा करने में खुशी महसूस होती है और परिवार के लिए कुछ भी करने को रेडी रहती हैं। ये लेडीज़ भगवान के सामने भी पूजा के समय अपने हस्बैंड के लिए ही मांगती हैं, हमेशा उनके बिहाफ में पूजा करती हैं और पूरे फेथफुलनेस के साथ अपने पति का साथ देती हैं। तो ये था इस पोएम का लास्ट स्टेंजा। देखा आप लोगों ने कैसे हमारी पोएट ने लेडी के लाइफ को बैंगल्स के साथ जोड़ दिया। बैंगल्स के अलग-अलग रंग की तरह ही एक लेडी के लाइफ में अलग-अलग रंग आते हैं। इन रंगों को बखूबी देखा हमने इस पोएम में। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.